jai jinendra. Shakahar sadabahar kitchen में आप सबका स्वागत है।
तो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे corn appe, जो कि बहुत ही हेल्दी और बहुत टेस्टी होते हैं और इसको बनाना भी एकदम आसान होता है। और कॉर्न जो होता है वैसे ही एक बहुत हेल्दी ग्रेन है, तो इसका यूज़ हमको ज़रूर करना चाहिए। तो चलिए हम लोग बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर हमने कुछ फ्रेश भुट्टे ले लिए हैं या कॉर्न, और अब हम इसके जो दाने हैं वो निकाल लेंगे। इन दानों को निकाल कर हम अच्छे से वॉश करके इसको हम मिक्सी में ग्राइंड करेंगे। तो मिक्सी जार में डाल के इसको थोड़ा सा पानी डालकर हम पीसेंगे तो काफ़ी अच्छा ये पिस जाता है। अब हम इसमें आधा कटोरी के लगभग सूजी मिलाएँगे और एक कटोरी के लगभग बेसन मिलाएँगे और इसकी क्वांटिटी आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। हमें पानी अभी ऊपर से बिल्कुल नहीं मिलाना है, इसको ढककर हम थोड़ी देर के लिए रख देंगे। और यदि आपके पास भुट्टे ना हों, फ्रेश भुट्टे, तो आप इसकी जगह जो मक्के का आटा होता है उसका भी उपयोग कर सकते हैं, उससे भी काफ़ी अच्छे बनते हैं ये अप्पे। तो अभी हमें पंद्रह से बीस मिनट हो गए हैं। अब इसको वापस थोड़ा सा देखिए, सूजी ने जो है पानी सोख लिया है। तो जो पीसते समय हमने कॉर्न में पानी डाला था वही पानी इसमें उसने सोख लिया है। तो हम थोड़ा सा पानी इसमें भी और मिलाएंगे। अब हम इसमें अदरक, हरी मिर्च और थोड़े से कड़ी पत्ते मैंने कतर के रखे हुए हैं वो डाले हैं, और साथ में पुदीना के और हरी धनिया के पत्ते डाले हुए हैं। और आप चाहे तो इसमें अनियन भी डाल सकते हैं, थोड़ी सी हींग, थोड़ा नमक स्वादानुसार। एक चम्मच हम इसमें तेल डालेंगे। अब हम इसमें स्पंज के लिए इनो डालेंगे। तो एक पैकेट यहाँ मैंने इनो लिया है, साथ में थोड़ा सा आधा पैकेट मैंने इनो और लिया है क्योंकि क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा थी। और अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके देखिए हमारी इसकी कंसिस्टेंसी। और अब हम अप्पे पैन में ऑयल डाल के थोड़ा सा, बहुत थोड़ा ऑयल हम डालेंगे और उसमें जो हमने घोल तैयार किया है उसको एक एक चम्मच डालेंगे और थोड़ी देर के लिए पाँच मिनट में ये तैयार हो जाते हैं। उसको ढककर हमने देखिए इसमें स्पंज भी आ गया, काफ़ी हमारे जो हैं पूरे फूल चुके हैं एक तरफ से। और अब हम इसको पलट लेते हैं। पलट कर इनको हम दूसरी तरफ से भी सेक लेंगे। और जो गैस की फ्लेम है वो हमको मीडियम ही रखना है, तेज़ नहीं रखना है। तो आठ से दस मिनट में हमारे जो एक बैच है तैयार हो गया है अप्पे का। तो देखिए हमारे फूले फूले अप्पे बिल्कुल तैयार हो गए हैं और corn appe जो कि बहुत ही हेल्दी हैं। तो फ्रेंड्स ये अप्पे आप भी ज़रूर बनाइए, बहुत ही यूनिक और बहुत ही टेस्टी हैं। अब आप सब भी बनाइए सबके मनपसंद corn appe और मेरे चैनल shakahar sadabahar को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और कमेंट भी ज़रूर करिए और बेल आइकन भी ज़रूर दबाइए। तो चलिए फिर मिलते हैं किसी अन्य रेसिपी के साथ मेरे अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, जय जिनेंद्र।